लोकसभा चुनाव का आगाज होते ही राजनीतिक दलों में हलचल बढ़ गई है। अपनी अपनी पार्टियों ने ही संभाग में कुछ सीटों के दाव पेचों को उलझा दिया है। सारे रंग बिखर गए, चुनावी रंग शेष था जो चढ़ने लगा है। आइए मालवा निमाड़ के रण क्षेत्र का जायजा लेते हैं। दक्खन की दहलीज बुरहानपुर से लौटते हुए मेवाड़ के किवाड़ नीमच तक दस्तक देंगे। चार महीने पहले हमने वोटों की खातिर मध्य प्रदेश की एक छोटी लड़ाई को देखा है। अब दलों में महायुद्ध सी ठनी है। जिन्हें टिकट हासिल हो गया उसे निपटाने के भी रचे जाने लगे हैं। युद्ध में सब जायज है, चाहे वोट हो या अपने अपने मोटो का उद्देश्य। दक्खन की दहलीज पर हालिया हार से बौखलाई घायल शेरनी और उसकी गुस्सेल टोली के मिजाज से रूबरू करते हुए हम आपको बताते हैं कि अर्चना चिटनिस ही नहीं हारी, बल्कि बुरहानपुर ने अपनों की गद्दारी जीती है। बीते चार महीनों से यही शोर है पूरी मंडली का। गुस्से की आग को ठंडा करने के लिए चार माह काफी होते हैं, लेकिन यहाँ तो गुस्सा लावा बनने को आतुर है और इसे हाईकमान ने भी नजरअंदाज कर फिर से नंद कुमार को कह दिया कि अब की बार न चूकिए चौहान। खंडेलवाल चौहान को टिकट मिलने से समर्थक राहत में तो हैं, लेकिन डरे भी हुए हैं कि जैसे को तैसा हो गया तो मोदी की माला का मनका यहीं धूल धूसरित हो जाएगा। खंडवा इलाके से आगे बढ़ते हैं तो तपिश बढ़ जाती है। खरगोन बड़वानी का मिजाज थोड़ा गर्म है, मिर्च इसकी रगों में दौड़ती है, मगर लोग बड़े ही भोले हैं। इतने भोले कि दिल्ली से जब शशि भूषण को यहाँ चुनाव लड़ने कांग्रेस ने भेजा था तो वो अपने साथ रेल की पटरियां ले आए थे। नगर में सड़क किनारे पटरियां पटकवा दी थी। रेल की आस में भोले लोगों ने उन्हें संसद में भेज दिया। ये बात अलग है कि इस भोलेपन के बावन साल बाद भी कोई रेल नहीं आई। पहले सीट सामान्य थी, अब आदिवासियों के लिए आरक्षित है। अपने मौजूदा सांसद के परफॉर्मेंस को भाजपा खुद खफासी है, लिहाजा टिकट पुराने सांसद के प्रोफेसर भतीजों को देने की तैयारी है। उधर कांग्रेस के गृह मंत्री बाला बच्चन की पत्नी को मौका देने के मूड में नजर आ रही है कांग्रेस। सुभाष यादव और रामेश्वर पाटीदार की इस राजनीति के इतिहास के पन्नों में कैद हो चुकी है। नए उम्मीदवार इस दफे फिर से नई इबारत लिखने की तैयारी में है। बड़वानी से थोड़ा आगे नर्मदा को पार करते हुए कुक्षी के रास्ते मालवा निमाड़ के गलियारे में एक नया नारा कुछ दिनों से खूब बुलंद है। जयस यहाँ अपनी ठोस आमद दे चुका है। ये धार लोकसभा का इलाका है। यहाँ कभी नर्मदा बचाओ आंदोलन में गूंजने वाला नारा हमू आखा एक छे अब नए रूप में लगाया जा रहा है। भाजपा इससे चिंता में है। कांग्रेस इसे भुनाने का कोई अवसर गंवाना नहीं चाहती। भाजपा सांसद सावित्री ठाकुर के जो मुट्ठी भर समर्थक बचे हैं वो भी मान चुके हैं कि उनकी नेता को दोबारा टिकट मिलना संभव नहीं है। एक नाम से भाजपा सीट पर कब्जा बरकरार रखने की जुगाड़ में है, लेकिन नए नाम भी पूरी तरह से जिताऊ नहीं लग रहे हैं, इसलिए मंथन खूब हो रहा है। कांग्रेस के पूर्व सांसद राजेंद्र सिंह राजूखेड़ी को बहुत उम्मीद है, हालांकि जयस अपना उम्मीदवार चाहती हैं।
महू के लोग भले धार का सांसद चुनते हों, लेकिन ये एक नगर की तरह से इंदौर से जुड़ा हुआ है। इस रास्ते से इंदौर के लिए आगे बढ़ते हैं तो बीच में राव और फिर बिजलपुर आता है। मंत्री जीतू पटवारी के समर्थक अपने नेता के नाम को ताई के सामने मजबूती से रखते हैं। सत्यनारायण पटेल और पंकज संघवी की तैयारी पर भी बात हो रही है। बात तो अब ताई की विदाई की भी होती है, क्योंकि ताई भाई के झगड़ों में भोजाई बाजी मारने को आतुर है। देश में मोदी के स्वच्छता मिशन को लगातार सिरमौर बनाने के वाला एक ही तो चेहरा है, वो इसलिए भी दौड़ में है। यहाँ से थोड़ा आगे देवास बसा है, शाजापुर से जुड़ा हुआ है। देवास एससी के लिए सुरक्षित सीट है। मनोहर ऊंटवाल यहाँ के सांसद थे, जिन्होंने विधानसभा चुनाव जीतने के बाद इस्तीफा दे दिया था। पार्टी यहाँ से नया चेहरा उतारने के मूड में है। कांग्रेस नेता और प्रदेश के मंत्री सज्जन सिंह वर्मा के बेटे पवन ने यहाँ सक्रियता बढ़ा रखी है। क्षेत्र की आठ विधानसभा सीटों में से आधी यानी चार कांग्रेस के पास है, इसलिए भाजपा के लिए इस बार इलाके में फतह कर पाना उतना आसान नहीं है। देवास शाजापुर से महाकाल की नगरी उज्जैन का इलाका सटा हुआ है। यहाँ के मतदाताओं का अंदाज बड़ा ही अलहदा है। वे कहते हैं, जो करता है वो महाकाल ही करता है, हम नहीं महाकाल ही जिताते हैं और वे ही हराते हैं। ऐसे में भाजपा ने यहाँ बड़े नामों को किनारे करते हुए अनिल फिरोजिया को मैदान में उतारकर कांग्रेस की वही स्थानीय भाजपाइयों को भी चौंकाने का काम किया। कांग्रेस के तार जुड़े होने के बाद प्रहलाद टिपाणिया की उज्जैन से दावेदारी प्रबल रूप से सामने आई है। टिपाणिया कबीरपंथी हैं और चुनाव आयोग ने विधानसभा में उन्हें आइकॉन बनाया था। अगर कांग्रेस टिपाणिया को मैदान में उतारती है तो चुनावी राग के लिए उन्हें खूब रियाज की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि संगीत की दुनिया से परे चुनाव का कोलाहल उनके लिए नया होगा। फिरोजिया भले ही विधायक रह चुके हैं, लेकिन उन्हें अपने तार साधने होंगे। उज्जैन से आगे बढ़ते हैं तो रतलाम संसदीय क्षेत्र के गांव कस्बे जुड़ते जाते हैं। रतलाम शहर जब सिंहावलोकन करता है तो उसकी निगाह सुदूर नर्मदा किनारे अलीराजपुर के ककराना तक फैले अपने विशाल क्षेत्र तक जाती है। सोना सेव साड़ी के लिए प्रसिद्ध रतलाम और ताड़ी के लिए मशहूर अलीराजपुर झाबुआ में अर्थव्यवस्था में बड़ा अंतर है। जिंदगी को दो तरह से तोलने वाली इस सीट में कांग्रेस का पुराना और जाना पहचाना चेहरा कांतिलाल भूरिया कमर कस चुके हैं। भाजपा उन्हीं की टक्कर का उम्मीदवार मैदान में उतारना चाहती है। पार्टी नया और फ्रेश चेहरा उतार कर एक तरह से कोरी स्लेट मतदाताओं के सामने रखने का विचार कर रही है ताकि मतदाता को लुभाया जा सके। रतलाम से मेवाड़ की दिशा में दशपुर जनपद है। आज का मंदसौर नीमच सम्राट अशोक के पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा शांति का संदेश देते हुए इस रास्ते से आगे बढ़ते दक्षिणापथ पर पहुंचे थे। वहीं दक्षिणापथ जहां से हमने अपनी बात शुरू की थी। ये बात अलग है कि धरती मेवाड़ से जुड़ी है, जिसकी आन बान शान का अपना इतिहास भी है, पर अभी तो इसे किसानों पर चली गोलियों के कारण याद किया जा रहा है। भाजपा ने सांसद सुधीर गुप्ता को टिकट देने का साहस कायम किया है, क्योंकि उनका विरोध अंदर खाने पार्टी के लोग ही कर रहे हैं। कांग्रेस से मीनाक्षी नटराजन का टिकट तय सा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.